हेलो स्टूडेंट्स, मैं आपकी हिंदी टीचर अलका श्रीवास्तव। आज हम लोग हिंदी सुलभ भारती पांचवी कक्षा का दूसरा लेसन नंदनवन पढ़ेंगे और देखेंगे भी। नंदनवन। अब नंदनवन में पहला चित्र आपका क्या है? पौधे लगाओ, पेड़ पे, पेड़ बचाओ। पौधे लगाओ और पेड़ बचाओ, मतलब पेड़ों को, जो पेड़ हैं हमको उनको तो बचाना ही है और नए नए पौधे भी लगाना है। देखिए इस चित्र में कितने सारे पेड़ हैं और क्या क्या दिखा है। देखिए नमस्ते, ठीक है, स्वागत है, नाचो गाओ, कतार में चलो, कतार में चलो, लाइन में चलो, हम सब साथ हैं। देखा आपने ये चित्र। अब दूसरा चित्र है आपका हरियाली में खुशहाली। हरियाली में खुशहाली, अगर हरा भरा सब जगह है, पेड़ पौधे हैं तो खुशहाली है। पेड़ पौधों से ही हम सबको खाना पीना सब कुछ मिलता है ना, इसलिए देखिए इसमें भी कुछ शब्द दिए हुए हैं। प्रणाम, जल ही जीवन है, नमस्कार, आओ खेलें। सच बात है, जल ही जीवन है। जल है, जल है तो हम लोग पीते हैं और जीवित रहते हैं। सभी पशु पक्षी जल का, जल की आवश्यकता पड़ती है सबको, पेड़ पौधों को भी जल की आवश्यकता पड़ती है, इसीलिए कहते हैं जल ही जीवन है। देखा आपने चित्र। अब देखिए यहाँ पे कुछ कोष्टक में सही शब्द चुनकर चित्रों के सामने कुछ पक्षी दिए हैं, कुछ जानवर दिए हैं, तो ऊपर दिए हैं। पहला क्या है, इधर मैंने दिया भी है। पहला क्या है, हाथी है, बाघ है, भालू है, लोमड़ी है, मछली है, तोता है, चिड़िया है, बगुला है, मेढक है, मगर है। आप अपनी नोटबुक में ये चित्र बना लेना और उनके नाम भी लिखना। अब नाम लिखो। काव काव करने वाला पक्षी कौन होता है? रंग बिरंगी पूंछ वाला पक्षी कौन होता है? तबड़क तबड़क दौड़ने वाला जानवर कौन होता है? वाह वाह की बोली वाला जानवर कौन होता है? जंगल का राजा कहलाने वाला पशु। ये देखिए मैंने उत्तर भी दिए। कौआ, काव काव करने वाला पक्षी कौआ, रंग बिरंगी पूंछ वाला पक्षी मोर, तबड़क तबड़क दौड़ने वाला जानवर घोड़ा, वाह वाह बोलने वाला पशु गाय, जंगल का राजा, जंगल का राजा कहलाने वाला पशु सिंह, शरीर पर चित्तियों वाला पशु कौन है? चीता।
अब देखिए, कुछ चित्र दिए हैं यहाँ पे। चित्र देखकर रिक्त स्थानों में उचित शब्द वाक्य प्रयोग, वाक्य लिखो। उचित शब्द या वाक्य लिखो। नमस्ते, नाचो गाओ, स्वागत है, कतार में चलो, हम सब साथ हैं, प्रणाम। अब पहला क्या है? नाचो गाओ। दूसरा क्या है? कतार में चलो। कतार मतलब लाइन में चलो। और तीसरा क्या है आपका? नमस्ते, प्रणाम, स्वागत है और हम सब साथ हैं। शाकाहारी प्राणियों के नाम बताओ और मांसाहारी प्राणियों के नाम बताओ। शाकाहारी प्राणियों के नाम आप देखिए, जैसे गाय, भैंस, बकरी, हाथी, ये सब घास फूस ये सब खाते हैं। मांसाहारी प्राणियों के नाम जैसे शेर, चीता, कुत्ता, बिल्ली, ये सब मांसाहारी प्राणियों के नाम है। आप अपने आप से लिखेंगे। निम्नलिखित प्राणियों के नाम उचित खाने में लिखो। कौवा, बैल, मछली, मगर, सिंह, ऑक्टोपस, हाथी, मोर, चिड़िया। थलचर, थलचर मतलब जो जमीन पर चलते हैं उनको हम थलचर कहते हैं। अब थलचर जमीन पर कौन कौन चलते हैं? जैसे हाथी चलता है, सिंह चलता है, बैल चलता है। जलचर जो जल में रहते हैं, जो जल में रहते, पानी में रहते हैं, जैसे मछली, मगर, ऑक्टोपस, ये सब जल में रहते हैं। नभचर जो आकाश में उड़ते हैं, जैसे कौवा, चिड़िया, मोर आदि नभचर है। ये देखिए मैंने लिखे भी है। पालतू प्राणियों और उनकी आवाजें लिखो। किन्हीं पांच पालतू प्राणियों की आवाजें लिखो। जैसे गाय क्या क्या कैसे बोलती है? वाह वाह। बकरी मैं मैं, बिल्ली म्याऊं म्याऊं, घोड़ा हिन हिन, कुत्ता भौं भौं। Thank you. ये सब आप अपना होमवर्क करेंगे। जो होमवर्क आपको लिखा है वो लिखेंगे और जो आपको लिखने के लिए दिया है वो मैंने बताया, आप लिखिए। ठीक है, thank you.